बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Welcome to my kitchen. मैं हूं शेफ़ हफ्सा और आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही डिलीशियस सी रेसिपी लेके आई हूं। आज हम बनाएंगे एक मज़ेदार सा कोरियन स्टाइल एग Sandwich और ये बहुत ही यमी बनता है, तो रेसिपी का कोई भी पार्ट मिस मत कीजिएगा। आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक बर्तन में थोड़ा पानी उबाल लेंगे। इसमें ऐड करेंगे हाफ टी स्पून सॉल्ट और बहुत ही एहतियात से इसमें तीन अंडे ऐड करेंगे। उबलते हुए पानी में अगर हम तेज़ी से अंडा ऐड कर देंगे तो नीचे से लग के टूट भी सकता है। और अब हम इसको कवर करके अंडे को बॉईल कर लेंगे तकरीबन दस मिनट के लिए। दस मिनट में अंडा अच्छे से बॉईल हो जाएगा। इस तरह से हम एक बोल में पानी भर लेंगे और इसमें अंडा निकालेंगे और पाँच मिनट के बाद हम अंडे को सिंपल इस तरह से छिलका उतार लेंगे। तो पानी में नमक ऐड करने की वजह से एग शेल जो है वो बहुत ही आसानी से निकल जाता है, अंडे से चिपकता नहीं है। बॉईल किए हुए अंडों को हम एक बोल में निकालेंगे और एक मैशर की मदद से अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। तो अंडे जो है यहाँ पे बहुत ही अच्छे से मैश हो गए हैं। अब हम इसमें तकरीबन थ्री टेबल स्पून मेयोनीज ऐड करेंगे। One four teaspoon black pepper powder यानी कि काली मिर्च powder, one four teaspoon salt और साथ ही हम यहाँ पे one teaspoon mustard paste add करेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। Sandwich की हाफ फिलिंग जो है वो रेडी है। अब हम एक बोल में ऐड करेंगे इस तरह फाइन जूलियन में कटा हुआ गाजर। गाजर को इस तरह बारीक लंबाई में कट कर लिया है मैंने और साथ ही हम यहाँ पे हाफ कप जो है वो गोभी ऐड कर लेंगे बारीक कटी हुई लंबाई में। इस तरह देखिए गोभी को सिंपल कट कर लिया है मैंने। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक तकरीबन वन फोर टी स्पून और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पाँच मिनट के लिए छोड़ देंगे। और पाँच मिनट के बाद हाथ से इसको इस तरह अच्छे से स्क्वीज़ कर लेंगे। इससे जो भी एक्सेस वाटर होगा वो निकल जाएगा। इस तरह इसको हम निकालेंगे एक बोल में और इसमें हम ऐड कर लेंगे तकरीबन टू टेबल स्पून मेयोनीज़। साथ ही हम इसमें half tea spoon sugar add कर लेंगे, ये पाउडर चीनी है, और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये हमारे Sandwich की बाकी की हाफ फिलिंग है, ये भी रेडी हो गई है। अब Sandwich बनाना स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हम सिंपल एक ब्रेड स्लाइस रखेंगे और उसके साइड से इस तरह कट कर लेंगे। अब हम इसमें कैबेज वाली फिलिंग रखेंगे इस तरह और स्प्रेड कर लेंगे।
इसके ऊपर हम रखेंगे ब्रेड की एक और लेयर। इसके ऊपर हम ऐड करेंगे स्ट्रॉबेरी जैम। अब आप में से कुछ लोगों को ये अजीब लग सकता है, लेकिन ये बहुत ही डिलीशियस लगता है। और अगर आप यहाँ पे स्ट्रॉबेरी जैम नहीं यूज़ करना चाहते तो सिंपल यहाँ पे केचप ऐड कर ले, कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसा आपको पसंद है वैसा बनाएं। अब हम इसके ऊपर ऐड करेंगे एग की फिलिंग, ये बहुत ही डिलीशियस होती है। और इसको हम अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। इस तरह अंडे की फिलिंग को अच्छे से स्प्रेड कर लेना है। और फिर हम इसके ऊपर एक और ब्रेड स्लाइस रखेंगे। अब हम Sandwich को इस तरह प्लास्टिक रैप पे रखेंगे और इस तरह Sandwich को बहुत ही अच्छे से क्लिंग फिल्म में रैप कर लेंगे। तो जी ये अच्छे से रैप हो गया है। अब हम Sandwich को इस तरह सिंपल कट कर लेंगे। और यहाँ पे हमारा बहुत ही डिलीशियस सा Korean Sandwich जो है वो बिल्कुल रेडी है। तो अगर आपको Sandwich की रेसिपी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome to my kitchen. मैं हूँ शेफ़ हफ्सा और आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही डिलीशियस से Korean Rice Cakes की रेसिपी लेके आई हूँ। ये बहुत ही यमी बन के रेडी होंगे। हम इसको बहुत ही क्विक सा बना के तैयार करेंगे। जस्ट वन आवर में आप इसको बना के तैयार कर सकते हैं। तो रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक बोल में ऐड करेंगे एक कप पानी। साथ ही इसमें ऐड करेंगे वन फोर टी स्पून पिंक सॉल्ट। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक को पानी में डिज़ोल्व कर लेंगे, नमक के भी दाने होते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे 200 ग्राम राइस फ्लावर यानी कि चावल का आटा। ये एकदम फाइन राइस फ्लावर है। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये इस तरह से मिक्स हो गया है। अभी हमें इसमें और पानी ऐड करना है। तो सिंपल मैं यहाँ पे आधा कप पानी और ऐड कर रही हूँ। इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। देखिए इस तरह का बैटर बनाना है। अब हम इसको सिंपल क्लिंग फिल्म से रैप कर लेंगे। अच्छी तरह से बिल्कुल रैप कर लेना है। अब हम एक पतीली में ऐड करेंगे पानी, तकरीबन दो गिलास पानी। इसके ऊपर एक स्टैंड रखना है और फिर इस तरह से बोल, ये हीट प्रूफ बोल है इसलिए मैं यहाँ पे इस्तेमाल कर रही हूँ। अब हम इसको कवर करके इसको थर्टी मिनट्स के लिए स्टीम देंगे मीडियम फ्लेम पे। तो मैंने इसको तकरीबन थर्टी मिनट्स के लिए स्टीम किया है। अब गर्मा गर्म राइस केक को जल्दी से ना एक डो मैट पे निकाल लेंगे।
और डो मैट पे हल्का सा ऑयल लगा लिएगा। अब ना हमें इसको बिल्कुल अच्छे से ना कूटना है, तो इस तरह किसी हैवी चीज़ की मदद से इसको अच्छे से कूट लेंगे। इस तरह हमें इस तरह इसको अच्छे से कर लेना है, तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए अच्छे से इसको कूटना है। इससे ही चूई बनेगा। हमें ना इस डो को रेस्ट नहीं देना, गर्मा गर्म डो के साथ ही काम करना है। तो मैंने इसको अच्छे से कूट लिया है। अब मुझे डो जो है वो काफ़ी जिगली फील हो रही है। तो सिंपल डो का इस तरह से देखिए पेड़ा बना लेंगे। अब हम इसको डिवाइड करेंगे 4 पीस में। हर पीस को हम सिंपल इस तरह से रोल कर लेंगे। अब सिंपल हमें राइस केक्स को कट करना है, तो उसके लिए कटर को इस तरह से हल्का सा टिल्ट करके इसको इस तरह डायगोनल में कट कर लेंगे। तो इस तरह से मैं तमाम कट कर लिए हैं और ये बहुत ही बेहतरीन लग रहे हैं, देखें एकदम मज़ेदार से। और आप देख ही सकते हैं कितने जिगली हैं ये। तो इस तरह से हम इसको बना के फ्रीज़र में स्टोर करके रख सकते हैं। जब भी आपको बनाना हो सिंपल निकाल लें फ्रीज़र से और इसको बॉईल कर लें। इसको बॉईल करते हैं हम एक सॉस में, तो उसके लिए सॉस तैयार करते हैं। तो उसके लिए हमें चाहिए गोचुजैंग। ये basically Korean red pepper paste होता है और मुझे मैं जिस ग्रॉसरी स्टोर में जाती हूँ वहाँ पे मिल गया तो मैंने ले लिया। ये हलाल है। एक पैन में हम ऐड करेंगे 2 टेबल स्पून गोचुजैंग। साथ ही इसमें ब्राउन शुगर ऐड करेंगे 1 टीस्पून। साथ ही हम इसमें 1 teaspoon red chilli powder add करेंगे। ये जो है कश्मीरी लाल मिर्च है, कलर इसका रेड होता है लेकिन स्पाइस इसमें नहीं होती है। Soya sauce 1 tablespoon, pink salt 1/4 teaspoon. साथ ही हम इसमें 1.5 कप पानी ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो हम इसमें थोड़े से चिकन सॉसेजेस ऐड करेंगे। साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे राइस केक्स।
और अब हम इसको कवर करके हल्की आंच पे पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। तो पाँच मिनट में ही बिल्कुल अच्छे से फूल जाएंगे, बहुत ही अच्छे से कुक हो जाएंगे। देखिए कितने बेस्ट ये लग रहे हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी ग्रीन अनियन यानी कि हरी प्याज। और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लास्ट में हम इसमें थोड़ा सा मोज़रेला चीज़ ऐड करेंगे, उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये देखें बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गया है और बहुत ही डिलीशियस से राइस केक्स जो है वो रेडी हैं। बहुत ही डिलीशियस बन के रेडी हुए हैं। अगर आपको इस यमी से राइस केक्स की रेसिपी पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।